हेलो बच्चों, The legalvani के इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। पिछले क्लास में जो हम लोगों ने Polity में क्वेश्चंस डील किया था उसी को हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ाएंगे। पिछले क्लास में हम लोगों ने थ्योरी पार्ट देखा था, पर इस पार्ट में हम लोग क्वेश्चंस वाले सेक्शंस को टच करेंगे ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके और एग्ज़ाम में कम से कम डर लगे। ऑफ कोर्स भारत के लिए 1946 का कैबिनेट मिशन किसकी एक पहल थी? देखो भाई, कैबिनेट मिशन जो आया था वो भेजा था यूके ने। यूके मतलब ब्रिटेन ने, ब्रिटिशर्स के तरफ से आया था। तो जाहिर सी बात है कि वहाँ के पीएम साहब इन्वॉल्व रहे होंगे, ठीक है। तो यानी क्वेश्चन जो है वो आपसे ये पूछना चाहता है कि उस टाइम ब्रिटेन का पीएम कौन था जब कैबिनेट मिशन प्लान आया था। तो भाई आंसर होगा क्लेमेंट एटली, ठीक है। आंसर क्या होगा? क्लेमेंट एटली, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन में आते हैं। भारत के संविधान को निम्न द्वारा अपनाया गया था। तो भाई भारत के संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया था? तो इसका बहुत इजी सा आंसर है, संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। तो देखिए भारत का संविधान कब बन के कंप्लीट होता है? भारत का संविधान जो होता है वो बन के तैयार होता है 26 नवंबर 1949 को। इसी दिन आप लोगों को सबको पता होगा कि क्या मनाया जाता है, संविधान दिवस मनाया जाता है। लागू कब से हुआ? 26 जनवरी 1950 में, ठीक है। लागू होता है 26 जनवरी 1950 में, बन के तैयार होता है 26 नवंबर 1949 में। अविभाजित भारत के लिए संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? देखिए जब संविधान सभा की पहली बैठक हुई तो उसमें संविधान सभा कैसी थी? अविभाजित थी, ठीक है, बटा हुआ नहीं था। भारत उस टाइम क्या था? बटा हुआ नहीं था, तो वो अविभाजित भारत था। तो उसकी पहली बैठक होती है 9 दिसंबर 1946 में। कब होती है? 9 दिसंबर 1946 में। कहाँ पे होती है? तो भाई संसद का जो सेंट्रल हॉल है उसी, उसी को क्या कहते थे? संविधान भवन भी कहते थे। उस टाइम क्या कहते थे इसको? संविधान भवन कहते थे। तो उस दिन हुई थी, ठीक है, वहीं पे हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। वहीं पे क्या हुई थी? अविभाजित भारत की संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। अब आता है चौथा क्वेश्चन अपने पास। चौथा क्वेश्चन है कि जब 31 अक्टूबर 1947 को भारत के प्रभुत्व के लिए संविधान सभा फिर से संगठित हुई तो इसकी सदस्यता जो थी वो कम हो गई थी, तो कितनी हो गई थी? तो देखो ऐसा है कि 31 अक्टूबर के पहले क्या पास हो गया था? इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, ठीक है, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास हो गया था, स्वतंत्रता अधिनियम 1947, क्या कहते हैं उसको? स्वतंत्रता अधिनियम 1947 पास हो गया था। तो जो ओरिजिनल मेंबर्स थे वो थे 389। पर एक चीज़ आप लोग सबको याद होगी कि जो मुस्लिम लीग है, मुस्लिम लीग ने क्या किया, पहली संविधान की जब बैठक हुई 9 दिसंबर 1946 को, तो ये मुस्लिम लीग ने अटेंड नहीं किया है, ठीक है। तो मुस्लिम लीग ने इसको अटेंड नहीं किया क्योंकि उनका डिमांड ही ये था कि भाई भारत का विभाजन किया जाए। तो भारत का जब विभाजन हो गया वो किसके अनुसार हुआ? स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के अनुसार। तो उसके बाद जो मुस्लिम लीग थी जिनके मेंबर्स इसमें थे वो लोग क्या किए, छोड़ दिए। तो उसके बाद कितने मेंबर्स बचे? 299, ठीक है, क्या हो जाता है? 299, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है कि संवैधानिक सलाहकार कौन थे? निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे? तो भाई इसका आंसर बहुत इजी है, इसका आंसर है बी एन राव, ठीक है, क्योंकि भाई बी आर अंबेडकर कौन है? बी आर अंबेडकर जो थे वो ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे, ठीक है। तो अपने पास आंसर क्या है? बी एन राव। अब देखिए राव जो थे वो क्या थे, संविधान का मूल प्रारूप इन्होंने तैयार किया, ठीक है, और बाद में हेग में स्थायी न्यायालय के अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं, ठीक है। तो भाई पहले तो इन्होंने क्या किया कि पूरा जो रूपरेखा है तैयार कर दिया, उसके बाद इनकी मतलब और सम्मान मिला, तो ये अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कहाँ है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो है हॉग में, ठीक है, कहाँ है? हॉग में, ठीक है। तो हॉग में फिर इनको क्या होता है, वहाँ का भी न्यायाधीश नियुक्त किया जाता है, ठीक है। भारत का संविधान एक संविधान सभा द्वारा गठित किया गया था, ठीक है। भारत का संविधान एक संविधान सभा के द्वारा गठित किया गया था। तो अब ये संविधान सभा किस योजना के तहत आया है? तो अभी तुरंत आप लोगों ने पढ़ा कि क्लेमेंट एटली ने भेजा था, तो कैबिनेट मिशन योजना के तहत आया है। किस योजना के तहत आया है? कैबिनेट मिशन योजना के तहत आया है, ठीक है।
संविधान सभा ने स्वतंत्र भारत के लिए संविधान तैयार किया था जो इसमें स्थापित किया गया था। ठीक है, कब स्थापित किया गया था? तो 1946 में स्थापित किया गया था। ठीक है, तो भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा तैयार किया गया था और इसे 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन योजना के तहत लागू किया गया था। ठीक है, और संविधान सभा के सदस्यों को अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल हस्तांतरीय वोट प्रणाली द्वारा प्राप्तीय प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा चुना गया था। ठीक है, डायरेक्ट आप इसको इस तरह समझिए, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम जो अभी के चुनाव में होता है। ठीक है, उतने डिटेल में नहीं जाना है, बस इतना जाना है कि संविधान सभा ने स्वतंत्र भारत के लिए संविधान तैयार किया था जो इसमें स्थापित किया गया था। तो किसमें स्थापित किया गया था? 9 दिसंबर 1946 वाली जो सभा गठित हुई है वो बेसिकली 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन योजना के तहत उसे लागू किया गया था। ठीक है, भारत की संविधान सभा की उद्घाटन बैठक की अध्यक्षता किसने की? अब है कि उद्घाटन बैठक हो रहा है, ठीक है, तो संविधान सभा की जो उद्घाटन बैठक की अध्यक्षता थी वो किया था सच्चिदानंद सिन्हा ने। किसने किया है? सच्चिदानंद सिन्हा ने। तो भाई अंबेडकर, श्री शरद चंद्र बोस और भी लोग, श्री सी राजा गोपालचारी और श्री एम आसफ अली, नौ महिलाओं सहित 207 प्रतिनिधि उपस्थित थे। ठीक है, तो बहुत लोग उपस्थित थे भाई साहब। पर जो मतलब एक होता है कि अध्यक्षता कराना, वो किसने किया था? सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। ठीक है, उद्घाटन कितने बजे हुआ? सुबह 11 बजे से ही सब कोई तैयार हो गए थे। ठीक है, कि अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के साथ शुरू हुआ। ये कैसे अध्यक्ष थे भाई? ये थे अस्थायी अध्यक्ष। ठीक है, ये स्थायी अध्यक्ष नहीं है, इसीलिए दो तरह की गवर्नमेंट बनती है। पहले इससे पहले की होता है, ठीक है, जब संविधान सभा बैठती है उसके बाद फिर से चुनाते हैं लोग, उसके बाद फिर प्रॉपर बन के तैयार होता है। ठीक, उतना डीप में मत जाइए, बस आप ये समझिए कि जो संविधान सभा बनी थी उसकी उद्घाटन बैठक की अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। निम्नलिखित में से कौन से भारतीय संविधान की मसौदा समिति के अध्यक्ष थे? ठीक है, तो मसूदा समिति के अध्यक्ष कौन थे भाई? मसौदा समिति, तो ये थे आपके बी आर अंबेडकर, ठीक है। मसूदा, मसूदा या मसौदा समिति क्या होता है? ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड कौन थे? सिंपल सा क्या बात है भाई कि ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड कौन थे? तो ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे बी आर अंबेडकर साहब। कौन? बी आर अंबेडकर साहब ड्राफ्टिंग कमेटी या मसौदा समिति के हेड थे, ठीक है। चलिए, संविधान सभा को संविधान को पारित करने में कितना समय लगा? ठीक है, तो दो वर्ष ग्यारह महीने और सत्रह दिन, ठीक है, दो वर्ष ग्यारह महीने और सत्रह दिन, ठीक है। ये एकदम सटीक समय लगता है, पर इसमें दिया हुआ है कि आपको लगभग में बताना है, तो 9 दिसंबर 1946 से लगभग मान के चलिए तीन साल, ठीक है। अब आता है कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए बी आर अंबेडकर जो थे वो थे मसौदा समिति के अध्यक्ष, ठीक। तो अब आपसे पूछ रहा है कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, ठीक। तो who was the president of the constituent assembly? आपसे बेसिकली क्या पूछ रहा है कि कौन इनमें से प्रेसिडेंट है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। तो आंसर है अपने पास डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद क्या हुआ था, सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो पहले थे, मतलब इनसे पहले सच्चिदानंद सिन्हा जी जो थे। अब ऐसा हुआ कि अब उनके बाद कोई चाहिए, क्योंकि वो एक तरीका से स्थायी नहीं थे, वो अस्थायी थे, ठीक है। तो एक स्थायी सदस्य अध्यक्ष भी चाहिए, तो अस्थायी अध्यक्ष के लिए किसको चुना गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया, ठीक है। संविधान सभा की मांग को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1936 में अपने अधिवेशन में रखा था। तो कौन सा अधिवेशन था भाई? ये अधिवेशन था लखनऊ अधिवेशन, ठीक है। लखनऊ अधिवेशन में इसको रखा गया था संविधान सभा की मांग को, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अप्रैल 1936 में, कब? 1936 में की अध्यक्षता में लखनऊ में अपना जो अधिवेशन आयोजित किया उसमें इस मांग को रखा था। किसके द्वारा रखा गया था भाई? अपने जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रखा गया था, ठीक है, नेहरू जी के द्वारा रखा गया था, ठीक, 1936 में।
वहाँ पे क्या हुआ है कि संविधान सभा की आधिकारिक मांग उठाई गई और भारत सरकार अधिनियम जो आया हुआ था कब, 1935 में, भारत सरकार अधिनियम जो 1935 में था उसको अस्वीकार कर दिया गया, क्योंकि इसने संविधान लागू किया जो भारतीयों की इच्छा के विरुद्ध था। ठीक है, तो इसने एक संविधान लागू किया था जो भारतीयों की इच्छा के विरुद्ध था। तो 1936 में क्या किया गया, एक तरीका से इसको निरस्त करने का एक तरीका से प्रस्ताव, ठीक है। संविधान के विभिन्न प्रावधानों पर निर्णय लेने के लिए संविधान सभा पहुंची। अब ये देखिए, अब विभिन्न प्रावधानों पर निर्णय के लिए क्या करना होगा, किस तरह निर्णय होगा, मतलब कैसे सब कोई किसी निर्णय पे पहुंचता था। तो सब कोई कैसे किसी निर्णय पे पहुंचता था, तो लोग बात करते थे एक दूसरे से, डिबेट होता था। डिबेट होने पे जब तक ऐसा नहीं होता था कि सब कोई राजी हो जाए और हर जगह से, जैसे पहले तो सब कोई राजी हो जाए और सारा डाउट्स क्लियर हो जाए, ठीक है, तो एक तरीका से सर्वसहमति से पहुंचा जाता था, मतलब लगभग जितने लोग थे सबको राजी करने का कोशिश किया जाता था। तो english में बोलिए तो इसे कंसेंसस कहते हैं, ठीक है। तो सर्वसहमति से लोग उस नतीजे पे पहुंचते थे। एक्सक्यूज मी। भारतीय संविधान के प्रारूपण पर सबसे गहरा प्रभाव व्यायाम द्वारा पड़ा। अब ये क्या है भाई? The most profound influence on the drafting of the Indian Constitution was exercised by. अब किसने सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया है, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया है भारत सरकार अधिनियम 1935 ने। इस अधिनियम ने भारतीय संविधान को सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया है, ठीक है। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन आए कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा अधिनियम है, ध्यान रखिएगा अधिनियम अगर पूछे तो 1945 है, और कौन सा संशोधन है तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो है उसको हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और अगर आपसे पूछे which act या कौन सा अधिनियम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है तो 1935, क्योंकि बहुत सारे प्रावधान जो हैं इन्हीं से लिए गए हैं, ठीक है।
अब आगे का क्वेश्चन है, निम्नलिखित को मिलाएं। तो मसौदा समिति, मौलिक एवं अल्पसंख्यक अधिकारों पर समिति, संघ की संविधान संविधान समिति और कार्य समिति, इन सब के अध्यक्ष कौन-कौन हैं, इसी तरह मिलाना है। तो देखो भाई ये अपना आंसर है, तो इसी ऑर्डर में पढ़िए क्या होता है। मसौदा समिति बी आर अंबेडकर, ठीक है, इसको इससे मिलाना होगा। उसके बाद आता है मौलिक और अल्पसंख्यक समिति, तो मौलिक और अल्पसंख्यक समिति मिला वल्लभ भाई पटेल जी को, ठीक है, ये किसको मिला है? वल्लभ भाई पटेल जी को। संघ और संविधान समिति मिला जवाहरलाल नेहरू को, ठीक है, संघ और संविधान समिति किसको मिला? जवाहरलाल नेहरू को। और कार्य समिति मिलता है के एम मुंशी जी को, ठीक है, कार्य समिति किसको मिलता है? के एम मुंशी जी को। तो ये याद रखिएगा थोड़ा सा। ड्राफ्टिंग कमेटी जो है वो मिला है आपका बी आर अंबेडकर को। मौलिक और अल्पसंख्यक अधिकारों पर समिति यानी committee on fundamental and minority rights, fundamental and minority rights की कमेटी मिलती है वल्लभ भाई पटेल जी को, ठीक। संघ की संविधान समिति यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी ये मिलती है जवाहरलाल नेहरू जी को। और कार्य समिति या वर्किंग कमेटी मिलता है कन्हैयालाल मुंशी जी को, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो भाई कौन सा कथन निम्नलिखित में से सही है? तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो भारत की संविधान सभा का चुनाव 1946 में प्रांतीय विधान सभाओं द्वारा किया गया था, ठीक है। ये, ये तो एकदम बिल्कुल सही बात है भाई कि हाँ ऐसे ही चुनाव हुआ था कि प्रांतीय विधानसभा थे उनके हिसाब से चुनाव हुआ था। भारत का संविधान उन्नीस छब्बीस जनवरी 1950 को अपनाया गया था, ठीक है। नहीं अपनाया उस दिन नहीं गया था, अपनाया तो 26 नवंबर को गया था ना। भारत की संविधान सभा की पहला सत्र जनवरी 1947 में आयोजित, नहीं बिल्कुल नहीं, 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक हुई है। ये तो अभी तुरंत पढ़ा है आपको कि 26 नवंबर को अपनाया गया था। इनैक्टमेंट और लागू ये सब थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू, एम मोहम्मद अली जिन्ना और सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत की संविधान सभा के सदस्य थे, बिल्कुल नहीं थे, जिन्ना जी तो बाहर चले गए, ठीक है, तो ये भी गलत। तो अपना पहला कथन सही है, ठीक है।
आइए इसके बाद वाला क्वेश्चन देखते हैं। अब आया है कि डेट्स कौन, कब, क्या, कैसे, ये सारे डेट्स को मैच करना है। तो चलिए डेट को मैच कर देते हैं। 22 जुलाई 1947, ठीक है। तो 22 जुलाई 1947 को क्या हुआ था? संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था, ठीक है। 24 जनवरी को क्या हुआ होगा? 24 जनवरी को राष्ट्रगीत को अपनाना, ठीक। 26 जनवरी को क्या हुआ था? एक मिनट रुक जाइए ना, थोड़ा सा ये गंदा सा लग रहा है, पेन का कलर अलग यूज़ कर लेते हैं, आप लोग को समझ में आ जाएगा ज़्यादा, ठीक है। 22 जुलाई 1947 को क्या हुआ था? संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था, ठीक। 24 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? 24 जनवरी 1950 को हुआ था राष्ट्रगीत को अपनाया गया था, ठीक। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? ठीक है, राष्ट्रीय प्रतीक को अपनाया ना, ठीक। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को क्या हुआ था? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को कैलेंडर अपनाया गया था, ठीक है, सरकार द्वारा कैलेंडर अपनाया गया था। तो ये कहाँ मिल रहा है? अपने को ऑप्शन ए में मिल रहा है, ठीक। तो ये आंसर करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल खाता है? कौन सा सही ढंग से मेल खाता है भाई? तो भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है, चलिए मान लेते हैं भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प गुलाब है, भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी ईगल है, ईगल तो बिल्कुल नहीं है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है भैया, भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, हाँ चलिए इसको मान लेते हैं, ठीक है। तो आंसर अपना होगा वन एंड थ्री, ठीक। राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन भारत की संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। देखिए यही होता है, एक क्वेश्चन याद कीजिएगा, बाकी सारा क्वेश्चन अपने आप याद होते चला जाएगा। तो जुलाई उन्नीस सौ सैतालीस राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया? जुलाई उन्नीस सौ सैतालीस, ठीक है। डेट क्या है?
22 जुलाई, ठीक है, कितना? 22 जुलाई 1947। निम्नलिखित में से कौन सी भारत सरकार अधिनियम 1919 की प्रमुख विशेषताएं? अब 1919 की प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी हैं, तो इसको देखा जाए। प्रांतों की कार्यकारी सरकार में वर्ण व्यवस्था का परिचय, ठीक है, वर्ण व्यवस्था का परिचय, चलो ये तो ठीक है, हो सकता है, सही है। टू, मुसलमानों के लिए अलग सांप्रदायिक चुनाव प्रस्ताव। अब ये 1919 की विशेषता नहीं थी, ये सांप्रदायिक चुनावी प्रस्ताव ये यहाँ से नहीं आया है, ये कम्युनल इलेक्टोरेट वाला सिस्टम जो है आगे का है, ये 1919 का नहीं। ठीक, आएगा जब तो हम लोग इस पे भी बात करेंगे, तो ये भाई नहीं है। केंद्र द्वारा विधायी प्राधिकार का विचलन, ठीक है, ये हो सकता है। केंद्रीय और प्रांतीय विधानसभाओं का विस्तार एवं पुनर्गठन, हाँ ये भी हुआ था कि बढ़ाया गया था सीट, अगर आपने लेक्चर सुना होगा तो उसमें सीटें बढ़ाई गई थी, तो ये भी हो सकता है। लेक्चर अगर सुना होगा इससे पहले वाला तब तो एकदम श्योर है कि सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के सभी ब्रिटिश संवैधानिक प्रयोगों में सबसे छोटा साबित हुआ? ठीक है, सबसे छोटा साबित हुआ है इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1909, क्योंकि पिट्स इंडिया एक्ट भी बहुत अच्छा साबित हुआ है, भारत सरकार अधिनियम भी बहुत मतलब अच्छा कानून है और बहुत ज़्यादा दिन तक चला है। भारत सरकार अधिनियम 1919 भी ठीक ठाक चला, केवल 1909 थोड़ा डिमेरिट्स के साथ था। जिनको नहीं पता क्या था क्या नहीं था वो प्लीज़ हमारे लेक्चर पे जाएं, पिछले वाले लेक्चर पे, वहाँ से देखें। निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने पहली बार चुनाव के सिद्धांतों को औपचारिक रूप से पेश पेश किया? चुनाव के सिद्धांतों को औपचारिक रूप से पेश किया। देखो, औपचारिक रूप से चुनाव के सिद्धांतों को पेश करना 1909 में यही एक इम्पोर्टेंट काम ही हुआ था, ठीक है। इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1909 या मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, यही सब हुआ ही था इसमें, केवल इलेक्शंस को ही लेके बात ही हो रही थी, वो भी इलेक्शन कहाँ के लिए, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के लिए, ठीक।
निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं भारतीय संविधान को विश्व में सबसे बड़ा बनाने में योगदान नहीं करती है? देखो बेटा, जब भी नहीं का सवाल आ जाए ना तो थोड़ा सचेत हो जाना, ठीक, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो इसका आंसर होगा टू एंड थ्री, ठीक है। अब क्या है भाई, टू एंड थ्री आंसर है, वन को काट दो, फोर को काट दो। क्यों काटना है? विभिन्न प्रकार की आपात स्थितियों पर विस्तार से विचार किया जाता है। अरे ये तो था ही। यह संसद और राज्य विधानसभा के सदस्यों के अधिकारों और विशेषताओं को दाबद्ध करता है। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, सबसे बड़ा इसलिए नहीं माना जाता है। इसमें सभी प्रकार की भारतीय नागरिकता शामिल है और इसे कैसे समाप्त किया जा सकता है? बिल्कुल बिल्कुल ऐसा नहीं है। इसमें ना केवल मौलिक अधिकारों की सूची है बल्कि उन पर लगाए जाने वाले प्रतिबंध भी। हाँ ये है। तो भाई ये आंसर में पूछा है योगदान नहीं करती है, ठीक है, तो उस हिसाब से आंसर मार्क कीजिएगा। ऐसे कोई बड़ा चीज़ नहीं पूछ रहा है, पर फिर भी जब आदमी मार्क करता है ना तो आंसर उस हिसाब से मार्क करना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन उद्देश्य संकल्प के बारे में नहीं है? ठीक है, अब उद्देश्य संकल्प क्या था? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन किसने लिया था? जवाहरलाल नेहरू ने लिया था। अगर पिछला क्लास आप लोग सुने होंगे तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के बारे में बताया गया था, ठीक। तो इसमें क्या पूछ रहा है? सही नहीं है, ठीक है, सही है नहीं पूछ रहा है, इसमें पूछ रहा है सही नहीं है। इसे जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में स्थानांतरित किया था, बिल्कुल। इसने अल्पसंख्यकों के लिए सिर्फ अधिकारों का आह्वान किया, अच्छा। इसमें मौलिक अधिकारों के अध्याय का आधार बनाया, नहीं, बिल्कुल नहीं। मौलिक अधिकार यहाँ से आया ही नहीं है, प्रियम्बल यहाँ से आया है। इसने समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष राजनीति की स्थापना का आह्वान किया, बिल्कुल नहीं। तो आंसर इज नहीं है, इनमें से कौन नहीं है? तो ये लोग दोनों तो है, तो यही दोनों नहीं है। तो आंसर इज थ्री एंड फोर. ठीक। निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु गलत तरीके से मेल खाती है? तो ये अपने जो निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु गलत तरीके से मेल खाती है, तो संविधान सभा की पहली बैठक देखिए क्या डेट लिखा हुआ है, ध्यान से डेट देखिए, डेट क्या लिखा हुआ है, 9 दिसंबर 1947। तो यही गलत हो गया, तो आंसर क्या है, गलत तरीके से मेल खाती है, तो पहला वाला, बाकी सब ठीक है। भारत भारत के लोगों ने अपनाया, अधिनि अधिनियमित किया और खुद को संविधान दिया। जनवरी 24 संविधान को आखिरकार संविधान सभा के सदस्यों द्वारा हस्ताक्षरित किया गया, ठीक है। हस्ताक्षरित साइन कब किया जाता है? 24 जनवरी 1950 को। और एक इवेंट हुआ है 24 जनवरी को, पीछे पलटिएगा पेज और उसको भी देख लीजिएगा। 26 जनवरी 1950 को संविधान के प्रारंभ की तारीख, ठीक है। चलिए अब आगे और 25 क्वेश्चन हम लोग करते हैं, ठीक।